बच्चों, आपको मैं बहुत जबरदस्त बात बताने वाला हूं, ये वीडियो शुरू से अंत तक देखिए, क्योंकि कई बच्चे पूछ रहे थे सर चैप्टर वाइज Weightage कितना, आखिर कौन सा चैप्टर कितने नंबर का आता है, ये बता दीजिए। मैं यही नहीं, इसके अलावा ये भी बताऊंगा कि आपको उस चैप्टर पर कितना वक्त लगाना चाहिए, कितने दिन के अंदर ये चैप्टर करना चाहिए और एग्जामिनेशन में 70 नंबर में उस चैप्टर का Weightage कितना है, ये सारी बात मैं क्लियर करूंगा। और मैं एक और इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि अगर आप तक अभी तक आप पढ़ाई नहीं चालू कर पाए हैं तो आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए पहले जो 14 चैप्टर आपके सिलेबस में उसको तेजी से आप कर लें, इस स्ट्रेटजी को अपनाइए, तेजी से सिलेबस कर लीजिए। हो सकता है आप जब चैप्टर को कंप्लीट करें तो हो सकता है आपको 70% ही चैप्टर आए, आपको 70% भी चैप्टर आ रहा है तो भी नेक्स्ट चैप्टर पे चले जाना ही उचित होगा, क्योंकि 14 चैप्टर जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपको होलसम पूरे सिलेबस का आइडिया हो जाता है और उसके बाद जब आप रिवीजन करेंगे तो 70% कब 95% में तब्दील हो जाएगा आपको पता ही नहीं चलेगा। ऐसा बिल्कुल मत करिएगा कि एक चैप्टर के ऊपर इतना समय लगा दीजिए कि आप सब समझने के चक्कर में कि पूरा 100 में 100 समझ में आ जाए और उस चक्कर में एक चैप्टर 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन चलता रहे, वो नहीं करना बिल्कुल ठीक होगा। तो आप समझ पा रहे हैं मेरी बात ना? आपको पहला, पहला ऑब्जेक्टिव यह है कि आप 14 चैप्टर सर्रे में कर जाएं, यानी जल्दी से जल्दी करें, भले उसमें 70-75% ही आप सीख पावें। दूसरा रिवीजन जब आप पकड़ेंगे तो आपको पूरे सिलेबस का आइडिया होगा और आप पकड़ पाएंगे चीजें। तो चलिए फटाफट मैं चैप्टर Weightage भी बताता हूं और आपको ये भी बताता हूं कि पर चैप्टर कितने दिन देना ठीक है पहले राउंड में, और दूसरे राउंड में तो चैंपियन बन ही जाने वाले हैं। तो ये वीडियो मैं शुरू करता हूं। After sample paper release chapter wise weightage कितना होगा, यही सबसे पूछा जाता है। ये आपके सामने पूरे सिलेबस की कहानी, सिलेबस का मतलब 14 चैप्टर की कहानी है और कितने कितने नंबर का किससे आता है यहां पर मेंशन है। मैंने इसको ब्रेकआउट कर दिया है क्योंकि चैप्टर वाइज बताना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा कि जो CBSE, ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है CBSE का, ये मैं आपको दिखा रहा हूं। पर चैप्टर कितने नंबर का Weightage है ये CBSE अलग से अनाउंसमेंट नहीं करता है। मैंने अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पर ये आपको गाइड कर रहा हूं। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है, लेकिन अब जो मैं बताऊंगा वो ऑफिशियल नहीं है, वो मैंने अपने नॉलेज और एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको गाइड कर रहा हूं। चलिए बात को शुरू करते हैं, हर चैप्टर को लेंगे और बताएंगे कितने कितने नंबर का कहां से पूछा जा सकता है। तो साहब ये रहा चैप्टर नंबर 1, मार्क्स और डेज। मार्क्स का मतलब कितने नंबर का Weightage है, डेज का मतलब कि आपको इतने दिन ही लगाने हैं पहले राउंड में, इससे ज्यादा खर्चा नहीं करना है। तो पहला chapter electric charges and fields, ये अप्रोक्सीमेटली 4 नंबर का आपसे पूछा जाएगा, 70 नंबर में Weightage की बात कर रहा हूं मैं।
और ये इस पे तीन दिन से ज्यादा का वक्त आप ना लगाइए, आप पूरी कोशिश कीजिए कि तीन दिन में काम कंप्लीट आपका हो जाए। ज्यादा दिन लगाएंगे तो परेशानी हो जाएगी अंत में। फिर हम बात करते हैं chapter number two potential and capacitance. इसमें आप दीजिए, आपके जो नंबर का कंट्रीब्यूशन हो सकता है वो छह मार्क्स का कंट्रीब्यूशन हो सकता है, और इसमें आप कितने दिन लगाएंगे? चार दिन। इससे ज्यादा दिन लगाना एडवाइजेबल नहीं है। तो चैप्टर नंबर टू को जो छह नंबर का Weightage होल्ड करता है, चार दिन का वक्त लगाइए पहले राउंड में कंप्लीट करने के लिए। तीसरे चैप्टर की बात करते हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी की। ये आपको मिलेगा छह नंबर के आसपास ये भी, और इसमें आपको दिन लगाने हैं करीबन तीन। अगर मैं इन सबको जोड़ दूं आपको नीचे तो देखिए सोलह मार्क्स का ये तीन चैप्टर हो गया। सोलह मार्क्स का है ना, वहां भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट भी है। सोलह नंबर, उसके लिए कितने दिन लगाने पड़े आपको पहले राउंड में? दस दिन। हाँ, दस दिन में आप तेजी से करेंगे तो ऐसा हो सकता है कि चैप्टर आपको सत्तर पचहत्तर परसेंट ही समझ में आए, पच्चीस परसेंट डाउट या समझ में ना आए। कोई दिक्कत नहीं, जो बातें डाउट में है उसको टिक करके रख लीजिए, सेकंड राउंड में कंप्लीट कीजिएगा। पहले राउंड को एक्स्ट्रा स्लो नहीं कर सकते, अफोर्डेबिलिटी नहीं बनती है अब आपकी, क्योंकि आप ज्यादा पढ़े नहीं है। ठीक, तो ये बात यहां पर तीन चैप्टर की हुई। आगे बढ़ते हैं हम लोग और देखते हैं चौथे नंबर की चैप्टर की कहानी, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म। इसमें आप देखिए तो आपको पांच नंबर का आता हुआ दिखेगा, ये इंपॉर्टेंट चैप्टर बन जाता है और इसमें लगाने पड़ेंगे, आप लगाने चाहिए आपको चार दिन। मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म में चार दिन आप लगाइए प्रेम पूर्वक। अब रही बात चैप्टर नंबर पांच की, जो मैग्नेटिज्म एंड मैटर है, थ्योरेटिकल चैप्टर है मोरलेस। इसमें करीबन तीन नंबर का Weightage पकड़ के चल सकते हैं। इससे जो क्वेश्चन आएंगे वो तीन नंबर के Weightage के साथ हैं और दो दिन में बड़े प्रेम से ये चैप्टर आप कर लेंगे। बट जम जाइए मैदान में और चैप्टर निपटा मारिए। चैप्टर नंबर छह की बात करता हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की। ये चैप्टर भी थ्योरेटिकल है, बड़ा प्यारा चैप्टर है, बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसमें चार नंबर का Weightage ये होल्ड कर सकता है, होल्ड करता है और आपको दो दिन के अंदर ये चैप्टर आप निपटा मारेंगे। उसके बाद मैं बात करूं chapter number seven alternating current. Alternating current जो है वो पांच नंबर के सवाल इससे पूछे जा सकते हैं और थोड़ा सा टाइम देते हुए तीन दिन का समय इसमें दे दीजिए, पूरा चैप्टर आपका निपट जाएगा। अगर मैं इन सभी टाइम को जोड़ दूं तो ये सत्रह नंबर का एक टोटल चार चैप्टर हो जाते हैं। एक दो तीन चार पांच छह, चार पांच छह सात चैप्टर को जोड़ेंगे तो सेवनटीन मार्क्स का हिसाब किताब बनता है और ग्यारह दिन के अंदर इसके आसपास आप पहुंच जाएंगे। पहले राउंड में देर नहीं कर सकते हैं हम लोग। ये बात यहां कंप्लीट होती है। आगे चलते हैं, मैं सारे सिलेबस का बताने वाला हूं। तो आगे की बात करता हूं chapter number eight electromagnetic wave, theoretical chapter है, बड़े आराम से कर देंगे, तीन नंबर तक आता है इससे।
दो दिन के अंदर बहुत प्रेम पूर्वक ये आप कर लेंगे। अब आता है हीरो नंबर वन, <laughs> रे ऑप्टिक्स। रे ऑप्टिक्स एक बड़ा चैप्टर है, इससे नौ नंबर तक पूछा जा सकता है आपसे, बहुत कुछ पूछने का है इसके अंदर। और इसमें आपको लगाने चाहिए पांच दिन, क्योंकि जरूरत से ज्यादा शॉर्ट करेंगे हो सकता है चिड़िया उड़ जाए सर के ऊपर से, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सत्तर पचहत्तर अस्सी परसेंट तो कैप्चर कर ही लें हम लोग। उसके बाद अगला चैप्टर आता है वेव ऑप्टिक्स, और वेव ऑप्टिक्स में छह नंबर के सवाल पूछे जा सकते हैं घुमा फिरा के किसी भी तरीके के, और आपको तीन दिन लगाने चाहिए वेव ऑप्टिक्स को करने के लिए। यहां पर इसकी जो मार्क्स का अलॉटमेंट है वो खत्म हो जाता है, यानी ये तीन चैप्टर मिलके ही सबसे भारी Weightage देते हैं, अट्ठारह नंबर तक आपके आ जाएंगे। लेकिन तगड़ा चैप्टर है ऑप्टिक्स बीच का जो प्रेम से कर लेंगे आप, मैं आपकी मदद करूंगा। और ये दस दिन के अंदर अट्ठारह नंबर का काम बना लेंगे आप चैप्टर नंबर एट नाइन टेन में। आगे बढ़ते हैं बेटा और चैप्टर नंबर ग्यारह की बात करते हैं जो डुअल नेचर है। डुअल नेचर कितने नंबर का पूछा जा सकता है, तो आप देखेंगे पांच नंबर का घुमा फिरा के पूछते हैं। कई सारी आइंस्टीन की थ्योरी, इक्वेशन वगैरह वगैरह बहुत कुछ आ जाता है इसके अंदर, आप पढ़े नहीं होंगे शायद अभी। और आपको तीन दिन में ये बड़े प्रेम पूर्वक आप कर लेंगे, मास्टर हो जाएंगे। थोड़ा बस जब पढ़िए तो फोकस करके पढ़िएगा, टाइम बर्बाद मत करिएगा, है ना। और चैप्टर नंबर बारह की बात करते हैं एटम्स की, तो एटम में आपको तीन नंबर तक का Weightage आपको मिलेगा, तीन नंबर तक के सवाल आपको मिलेंगे। और यहां पर आप देखिए तो दो दिन के अंदर एटम्स को बड़ी अच्छी तरह आप कर सकते हैं। चैप्टर नंबर थर्टीन की बात करते हैं न्यूक्लाई की, यहां से करीबन चार नंबर तक आपसे पूछा जा सकता है और तीन दिन के अंदर ये रगड़ मारेंगे, धुआं निकल जाएगा इसका, उड़ा दीजिए धुआं आप, है ना, ठान लीजिए धुआं उड़ा दीजिए। और इसको अगर मैं जोड़ दूं यहां पर, सम कर दूं, तो ये बारह नंबर का Weightage है और यहां पर आठ दिन आपके लगते हैं, तो आठ दिन में बारह नंबर तैयार कर सकते हैं। अब बचता है अंतिम चैप्टर जिसका नाम है सेमीकंडक्टर्स। तो ये सेमीकंडक्टर्स की कहानी है और सेमीकंडक्टर में सात नंबर का ये अकेला Weightage रखता है एक चैप्टर। और अगर आप चार दिन इसमें देखते हैं तो इसके क्या कहते हैं ना, परखच्चे उड़ा देंगे इस चैप्टर के आप, धुआं धुआं हो जाएगा ये चैप्टर। इतने प्रेम पूर्वक हम पढ़ाएंगे आपको, पढ़ाया है आपको, ठीक। अगर मैं सबको जोड़ दूं तो सत्तर नंबर का पेपर हो गया और चौवालीस दिन का वक्त लगा आपको ये कहानी सेट करने में। सारा जोड़ दे, एकदम स्ट्रेटेजिक प्लान है डे वाइज, यानी मोटे तौर पर डेढ़ महीने का वक्त लगा, पैंतालीस दिन होते हैं डेढ़ महीने, तो डेढ़ महीने आपको पहले राउंड में लग जाएंगे। दूसरे राउंड में डेढ़ महीने नहीं लगेंगे, दूसरे राउंड में आपके पच्चीस से तीस दिन लगेंगे और तीसरे राउंड में पंद्रह दिन लगेंगे। पहला राउंड सबसे फर्स्ट गियर ही लगाना भारी पड़ता है, लगा दीजिए। और जब ये लगाइएगा तो ध्यान रखिएगा कि इसके साथ एनसीईआरटी के जो क्वेश्चंस होते हैं वो लगाने बहुत जरूरी है। मैंने चैप्टर वाइज पूरा जोड़ घटा दिया है, चैप्टर वाइज एक सौ एक्सरसाइज के आपके क्वेश्चंस हैं पूरी किताब में ट्वेल्थ की। और एग्जाम्पल की बात करूं तो 93 एग्जाम्पल हैं। अगर आप एक सौ वन सिक्सटी फोर में 93 जोड़ दीजिए तो 257 आपके पास एनसीईआरटी के क्वेश्चंस हैं जो आपको करने ही होंगे। यानी अप्रोक्सीमेटली अगर 14 से इसको डिवाइड कर दें, 14 चैप्टर है ना, तो 18 क्वेश्चन पर चैप्टर कहां ज्यादा है भाई बताओ? आज के समय में क्या एनसीईआरटी 18 क्वेश्चन पर चैप्टर भी ना करवाए आपसे तो तो मजाक हो जाएगा। तो 18 क्वेश्चन पर चैप्टर एनसीईआरटी के हिसाब से आप कर लीजिए, और केवल इससे बात नहीं बनेगी, मिनिमम टोटल मिला के कम से कम 500 पीवाईक्यू जरूर कर डालिए, 514 14 चैप्टर मिला के। और इसी को देखते हुए कि आप ये कर पाएं, आप खुद लगा लीजिए, बढ़िया बात, लगाने में दिक्कत हो तो मैं आपके साथ खड़ा हूं। यहां पर देखिए, इसी बात को देखते हुए ये ट्वेल्थ संपूर्ण एक कोर्स आपके लिए है जिसमें एनसीईआरटी एक्सरसाइज, एनसीईआरटी एग्जाम्पल्स के सारे वीडियो हैं और 514 पीवाईक्यू आपके साथ हैं। वीडियो कोर्स है, वीडियो रिकॉर्ड किया है सरल भाषा में, ऐसा वीडियो कि आपकी समझ में आ जाए सब, केवल सोल्यूशन नहीं देना है आपको, समझा समझा के। टोटल वीडियो की संख्या 771 है। ये वीडियो कोर्स है, 771 क्वेश्चंस के वीडियो आपको मिलेंगे, एनसीईआरटी का फुल कवरेज, एग्जाम्पल एक्सरसाइज सब, और साथ में आप देख ही रहे हैं पीवाईक्यूज 514, बिल्कुल बढ़िया। ये द्रोणा एक कोर्स है जहां पर ये फुल लाइव कोर्स है, सारी चीज आपको मिल जाती है, ये तो मिलता ही मिलता, सब कुछ मिलता, और मैं डाउट क्लियर भी करता हूं, पढ़ाता भी हूं आपको। तो अगर आप द्रोणा ले लें तो सबसे अच्छी बात है, सारी चीज क्लियर। अगर केवल कहीं पढ़ ही रहे हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है, क्वेश्चन लगाने हैं, तो ये आपको ट्वेल्थ संपूर्ण ऑफर करता है। और कई बच्चों को रहता है कि पिछले 10 साल के अगर मुझे क्वेश्चंस मिल जाएं तो पीसीएम पीसीबी बैच हमारा है जहां पर पीडीएफ्स मिल जाएंगी फुली सॉल्व्ड, पूरे सोल्यूशन के साथ आपको मिल जाएंगी। आप हर क्वेश्चन को ये, ये बंडलिंग हो गई ना, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, और बहुत ही नॉमिनल प्राइस पे आपका काम बन सकता है। और अभी तो शुरुआती 100 बच्चों के लिए बहुत तगड़ा ऑफर चल रहा है। जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं इसमें से कोई भी कोर्स उनके लिए सुटेबल अगर है तो आप वो कोर्स ले सकते हैं। Arvind Academy app को डाउनलोड कर लीजिए, इसके स्टोर सेक्शन में जाइए, वहां ये कोर्सेज दिखेंगे जो आपके लिए हेल्पफुल लगे, आप लेके अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best. Comment करके बताइए कि और मैं कहां आपकी मदद कर सकता हूं। Arvind Academy चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सॉलिड कंटेंट फिजिक्स का सुपर इजी लैंग्वेज के साथ मैं लाके रहूंगा और ला रहा हूं। Thank you, good luck to you, bye bye.